हाई फोक्स, तो ये वीडियो में डिफेंस कंपनीज के बारे में बात करेंगे। डिफेंस कंपनीज के अंदर भी अपना जो सबसे ज़्यादा फोकस है वो शिपिंग कंपनीज के ऊपर रहेगा। तो अगर आप शिपिंग कंपनीज के ऊपर देखोगे तो जैसे कि आपकी Cochin Shipyard हो गई, Mazagaon Dockyard हो गए, ये सारे कंपनीज के अंदर इनफैक्ट गार्डन रीच के अंदर भी करेक्शन आना स्टार्ट हो चुका है। और ये डिफेंस कंपनीज के अंदर जैसे ही करेक्शन आना स्टार्ट हो चुका था, बहुत सारे लोगों के मन के अंदर सवाल आने लगे कि भाई क्या ये कंपनी के अंदर कुछ खराब हो गया है क्या, एकदम से डिफेंस स्टॉक के अंदर करेक्शन क्यों आ रहा है। पहले तो ये स्टॉक मैंने इतना ज़्यादा, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने डिफेंस सेक्टर के जो स्टॉक्स है वो यहाँ बाय कर कर रखे थे, बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि वो जो है कंपनीज के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रोथ, एकदम हैवी ग्रोथ एंटिसिपेट कर रहे थे। वो एंटिसिपेट कर रहे थे कि इन कंपनीज के पास जो ऑर्डर है वो कभी खत्म ही नहीं होंगे, मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स के ऑर्डर खत्म हो जाएंगे, लेकिन ये जो डिफेंस कंपनीज के ऑर्डर्स है ये कभी खत्म नहीं होंगे। और इसलिए डिफेंस स्टॉक्स के अंदर एक बहुत बड़ा बबल बन चुका था। तो ये बबल की वजह से जैसे कि आप देखोगे तो स्टॉक के प्राइस जो है बहुत ज़्यादा एकदम हेविली इन्फ्लेट हो गए रहेंगे। अब एक साल के अंदर Cochin Shipyard का रिटर्न देख लो 228%, अब गार्डन रीच का रिटर्न देख लो जाकर 111%, अब उसी तरीके से फिर Mazagaon Dockyard का रिटर्न देख लो जाकर तो वही सेम इसका भी रिटर्न 90%। तो ये 100% के ऊपर रिटर्न जो है ये सारी कंपनी जो है दे चुकी है। तो अब 100% का रिटर्न जो है कंपनी दे रही है तो इनके पास ग्रोथ भी होना चाहिए। तो आपको एक बात बता दूं तो कि आप कभी भी डिफेंस सेक्टर को है ना उसके सेल्स के नंबर से वैल्यू नहीं कर सकते, आप डिफेंस सेक्टर को पी के मल्टीपल से वैल्यू नहीं कर सकते, कर सकते हो लेकिन डिफेंस कंपनी को अगर आपको वैल्यू करना है तो उसका एक और बेटर जो मुझे एक वैल्यूएशन मैट्रिक लगता है तो M cap to order book सबसे बेस्ट और एफिशिएंट रेशियो है अगर आपको डिफेंस कंपनीज के बारे में एनालिसिस करना है, क्योंकि डिफेंस सेक्टर का जो होता है अगर आप देखोगे तो ऑर्डर बुक जो होती है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ऑर्डर बुक बता दी है कि कंपनी के पास अभी कितने ज़्यादा ऑर्डर्स पड़े हुए हैं और अभी कितने ज़्यादा ऑर्डर्स जो है कंपनी को प्लेस करने चाहिए, ऑर्डर्स कितने आने वाले हैं, कितने ज़्यादा बिडिंग होने वाली है, तो आपको ओवरऑल कंपनी की जो कंडीशन है ये सारी जो चीज़ें हैं वो बता देती है। तो मैंने एक काम किया, अब जैसे ही डिफेंस सेक्टर के अंदर फॉल आने लग गया तो मेरा भी डिफेंस सेक्टर को पढ़कर बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है। तो मैंने तीनों companies Cochin Shipyard, Mazagon Dockyard और गार्डन रीच की जो वैल्यूएशन रिपोर्ट्स है, इसके साथ साथ आपकी क्रेडिट रेटिंग्स और इसके साथ साथ आपके जो कॉन कॉल ट्रांसक्रिप्ट्स है तीनों कंपनीज के मैंने पढ़ ली है और मैंने पूरी सिचुएशन को समझा। और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो करेक्शन है ये मार्केट के अंदर आना ही था। वेल बेसिकली ये कोई हाइंडसाइट बायस नहीं है, क्योंकि डिफेंस सेक्टर के जो आप मल्टीपल देखोगे तो ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका था। अगर आप इसका पीई मल्टीपल भी देखोगे तो एकदम पीक पे पहुंच चुका था। तो अब ये इतना पीक पे मल्टीपल पहुंच चुका है तो लोगों ने इसके अंदर बहुत ज़्यादा हर्डिंग बायस दिखाया कि लोग बोल रहे थे कि यार ये इंक्रीज हो रहा है, हम रैली ना मिस कर दे, सब लोग इन्वेस्ट कर रहे थे, तो इसलिए लोग डिफेंस कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करते ही जा रहे थे, करते ही जा रहे थे और बहुत सारे फंड हाउसेज इस चीज़ का फायदा भी ले लिए और अब वो डिफेंस कंपनीज के अंदर अपनी जो पोजीशन है वो कट कर रहे हैं। बहुत सारे फंड हाउसेज, इनफैक्ट मैंने आईसीआईसीआई की रिपोर्ट पढ़ी थी कि उन्होंने गार्डन रीच को 45% परसेंट डाउन का टारगेट दिया है। तो ये सारी जो चीज़ें ये अभी डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर चल रही है, कंपनीज के अंदर चल रही है, इसलिए ये जो स्टॉक्स है इनका पीई भी बहुत अच्छे से करेक्ट होने लगा है और इनके मल्टीपल्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा डाउनग्रेड देखने मिल रहा है। इसके साथ साथ इनके प्राइस के अंदर भी अगर आप देख सकते हो तो चेंजेस दिखने लग गए। फिर मैंने सोचा यार इनके प्राइस के अंदर इतने ज़्यादा चेंजेस लग रहे हैं तो भाई कंपनी के अंदर कुछ तो प्रॉब्लम होगा कि इतना ज़्यादा मल्टीपल करेक्ट हो रहा है। तो बेसिकली पहले अगर हम बात करें तो डिफेंस कंपनीज के जो मल्टीपल है वो बहुत ज़्यादा हैवीली वैल्यूड हो गए थे, मतलब बहुत ज़्यादा एकदम ओवर इन्फ्लेटेड हो गए थे। सब लोग डिफेंस कंपनीज के अंदर एंटर कर रहे थे और अब जो लोग डिफेंस कंपनीज के अंदर अब रिसेंटली एंटर कर चुके वो सोच रहे होंगे कि यार ये अब स्टॉक जो है अब गिरना स्टार्ट हो गया है, कंपनी बेकार है इसलिए हम निकल जाते हैं। तो ये जो आइडियोलॉजी है ये बहुत ज़्यादा घटिया है। तो बेसिकली आपका काम सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो अगर हम बात करें तो गार्डन रीच अपने कॉन कॉल के अंदर बोलता है कि इनके पास अभी 25,000 करोड़ की ऑर्डर बुक है। इसके साथ साथ इनके पास 18 वॉरशिप्स का ऑर्डर है इंडियन और नेवी। इनकी जो फर्स्ट शिप्स है वो मिड 2025 में डिलीवर होगी। शिप रिपेयर से इनके कुछ 5% रेवेन्यूज आ रहा है अगर आप गार्डन रीच की बात करोगे तो। फिर इसके बाद इनका जो करंट शिपिंग है इनके पास ये ई शिपिंग के लिए भी ऑर्डर्स ले रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ बंगाल से इन्हें ऑर्डर आ चुके हैं जिसके लिए इन्हें 13 ऑर्डर्स आ चुके हैं। यूरोप से भी इन्हें एक्सपोर्ट ऑर्डर्स आ रहे हैं जिसकी वजह से इनके एक्सपोर्ट ऑर्डर भी इंक्रीज होते जा रहे हैं। इसके साथ साथ ये मरी-, मरीन डीजल इंजन वाले जो प्रोजेक्ट है उस पर भी फोकस कर रहे हैं, वाटर जेट वाले फोकस प्रोजेक्ट पे। लेकिन बेसिकली इनका जो ये वाटर जेट वाला जो प्लान है ये लॉन्ग टर्म प्लान है या अभी शॉर्ट टर्म में अभी इसके ऊपर ये कुछ कर नहीं रहे। अब बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि बांग्लादेश के वजह से डिफेंस कंपनीज के ऊपर एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आने लगेगा, शिपिंग कंपनीज के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट आने लगेगा, क्योंकि कोचिन, मझगांव और गार्डन रीच तीनों के पास आपके जो बांग्लादेश थे उसके ऑर्डर्स थे। तो गार्डन रीच का जो मैनेजमेंट है वो आकर बोलता है कि भाई हमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ा सिग्निफिकेंट इंपैक्ट नहीं आने वाला है, क्योंकि ऑर्डर बुक का सिर्फ 1.2% था बांग्लादेश का ऑर्डर्स, तो उससे हमें कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। फिर गार्डन रीच, अगर मैं तीनों कंपनीज कंपेयर करूँ तो कोचिन, मझगांव और गार्डन रीच, तो उसमें गार्डन रीच का अगर आप M cap to order book का रेशियो देखोगे तो ये लेस देन 1 है, कुछ 0.65 के आसपास इसका जो M cap to order book है वो है। कोचिन का जो है M cap to order book two X के आसपास है और Mazagon Dockyard का भी आप देखोगे तो M cap to order book two X के पास है, क्योंकि Mazagon Dockyard की जो मार्केट कैप है वो 86,000 करोड़ के आसपास है और इसका ऑर्डर बुक कुछ 40,000 करोड़ के आसपास है। तो M cap to order book वही टू एक्स के आसपास हो जाता है। और Cochin Shipyard के साथ भी सेम है कि ऑर्डर बुक कुछ 22,000 करोड़ के आसपास है और मार्केट कैप 47,000 करोड़ के आसपास है। और ये तीनों कंपनीज के अंदर मुझे जो सबसे ज़्यादा अपीलिंग कंपनी लगी तो वो मुझे गार्डन रीच शिपयार्ड लगी, क्योंकि इसका जो वैल्यूएशन है वो भी बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप इनसे कंपेयर करोगे तो इनके जो market cap to order book ratio है वो टू एक्स के ऊपर है और गार्डन रीच का जो रेशियो है वो 0.6 के आसपास है M cap to order book का अगर आप रेशियो देखोगे तो। तो उस हिसाब से वैल्यूएशन वाइज मुझे कंपनी गार्डन रीच जो है बेटर कंपनी लगी। इसके साथ साथ गार्डन रीच जो है हैवी ग्रोथ टारगेट भी दे रही है, मतलब अगर आप बाकी कंपनीज को कंपेयर करोगे तो वो सिर्फ 15 टू 20 परसेंट के बीच में टारगेट दे रही है। बट उसी तरीके से आप गार्डन रीच को देखोगे तो वो जो है 25 टू 30 परसेंट का टारगेट दे रही है। इनफैक्ट Mazagon Dockyard ने भी वही 20 टू 25 परसेंट वाला टारगेट दिया है और Cochin Shipyard ने भी यही 20 टू 25 परसेंट वाला टारगेट देकर रखा है। तो गार्डन रीच जो है इन कंपनी से अगर आप कंपेयर करोगे तो गार्डन रीच और Cochin Shipyard का जो सेल्स है वो लगभग सेम है। अगर आप गार्डन रीच के सेल्स देखोगे तो ये 3846 है और Cochin Shipyard के भी जो सेल्स है वो 3900 है। तो इनके सेल्स जो है वो लगभग सेम है। फिर भी गार्डन रीच जो है थोड़ा हाई ग्रोथ एंटिसिपेट कर रहा है और गार्डन रीच के आप सेल्स के नंबर देखोगे तो गार्डन रीच आपके Mazagon Dockyard और आपकी जो Cochin Shipyard है इन दोनों से बेटर परफॉर्म करता है और इसका सेल जो है कॉन्स्टेंटली फास्ट पेस पे इंक्रीज होते आ रहा है। बस गार्डन रीच के अंदर मुझे एक बड़ी प्रॉब्लम लगी कि इसका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का जो मार्जिन है, पैट मार्जिन जिसे हम बोल सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप Cochin Shipyard और Mazagon Dockyard के मार्जिन देखोगे तो इनके मार्जिन बहुत अच्छे खासे देखने मिल रहे हैं। अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखोगे Cochin Shipyard का तो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, Mazagon Dockyard का ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। और फिर इसके बाद अगर आप आके Cochin Shipyard का गार्डन रीच का देखोगे तो गार्डन रीच के बहुत ज़्यादा कम मार्जिन है जो कि सिक्स परसेंट सेवन परसेंट के आसपास है। ये रीज़न हो सकता है कि गार्डन रीच को जो मल्टीपल है वो बहुत ज़्यादा कम भी मिल रहा है अगर आप इनसे कंपेयर करोगे तो। स्टिल गार्डन रीच जो है कंपनी मुझे बेटर वैल्यूएशन पे लगती है। इसका जो सेल्स का ग्रोथ है वो भी कंपैरेटिवली इन दोनों कंपनी से ज़्यादा है, क्योंकि मैं बेसिकली कोई इन्वेस्टिंग फिलोसॉफी वगैरह वगैरह इसके ऊपर बिलीव करने से अच्छा मैं हार्डकोर फैक्ट्स के ऊपर बिलीव करता हूँ और हार्डकोर फैक्ट्स आपको नंबर्स देखकर ही समझ आते हैं। तो गार्डन रीच के जो नंबर्स है, गार्डन रीच का जो मैनेजमेंट है वो मुझे थोड़ा ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक लगा कोचिन और मझगांव से, तो इसलिए गार्डन रीच मुझे थोड़ा अभी इस टाइम पे अंडर वैल्यूड स्टॉक लग रहा है। मतलब अंडर वैल्यूड नहीं बोल सकते, राइटली वैल्यूड बोल सकते हैं स्टॉक के अंदर। तो बाकी डिफेंस कंपनीज के जो स्टॉक है, शिपिंग यार्ड वाले जो स्टॉक है, शिपिंग कंपनीज वाले, इनके अंदर सचमुच कोई दिक्कत है क्या? तो वेल बेसिकली बात करूँ तो दिक्कत किसी भी कंपनी के अंदर कुछ नहीं चल रहा है। इनके जो मल्टीपल्स है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुके थे, जिसकी वजह से अब मार्केट जो है इसके ऊपर एक करेक्शन दिखाने देखने मिल रहा है, क्योंकि मार्केट के अंदर एक और चीज़ होती है जिसे हम बोलते हैं सेक्टर रोटेशन। मतलब आप पहले किसी और सेक्टर में इन्वेस्ट करते हो और फिर आप आपके जो कैपिटल है वो दूसरे सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हो। तो अभी जो सेक्टर रोटेशन के जो नए सेक्टर्स है वो है रियल एस्टेट, डेटा सेंटर और इसके साथ साथ आपके जो दूसरे प्रीमियम ब्रांड्स वाले जो सेक्टर जैसे कि फिनिक्स मिल्स वगैरह या premium ancillaries, premium proxy to premium companies वगैरह जो है अभी रिसेंटली वो सेक्टर है। लेकिन मैं ये सब सेक्टर रोटेशन वाली फिलोसॉफी पे इतना ज़्यादा बिलीव नहीं करता हूँ। मैं मानता हूँ कि ये सब चीज़ें होती है, लेकिन जिस कंपनी के अंदर ग्रोथ है वो कंपनी ज़्यादा बेटर परफॉर्म करती है इन लॉन्ग रन। आप कुछ भी सेक्टर रोटेशन वाला फिलोसॉफी लगा लो, कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो इन तीनों शिपिंग कंपनीज के ऊपर अगर बेसिकली मैं फाइनल कंक्लूजन दे दूं तो गार्डन रीच जो है मुझे बेटर परफॉर्मिंग लगी कंपेयर टू अगर आप मझगांव को भी देखोगे, कोचिन को भी देखोगे, इसके जो ऑर्डर्स है, ऑर्डर बुक जो है वो भी अच्छी खासी फास्ट पेस पे इंक्रीज हो रही है। अभी ब्रावो जो शिपयार्ड है, ब्रावो जो शिप्स है, इनका भी ऑर्डर आने वाला है, कुछ सेवेंटी थाउजेंड करोड़ का ऑर्डर बुक रहेगा इसका, लेकिन वो पूरा GRSE को नहीं मिलेगा, ये कोचिन, मझगांव, GRSE तीनों में स्प्लिट होगा, या फिर और एक दो शिपिंग कंपनीज है उन्हें भी ये जो ऑर्डर है वो मिल सकता है। बाकी इन तीनों कंपनीज में मुझे थोड़ी GRSE better value for money लग रही है इस टाइम पे। ये मझगांव और कोचिन मुझे बहुत ज़्यादा थोड़े over valued sector, over valued part पे दिख रहे हैं, लेकिन अगर आप नोटिस करोगे तो बाकी जो दूसरे डिफेंस कंपनीज जैसे कि एच ए एल, इनके अंदर भी वैल्यूएशन के अंदर डिग्रेडेशन देखने मिला है। अगर आप देख सकते हो पी इनका भी धीरे धीरे रिड्यूस होना चालू हो चुका है। तो जितने भी defence companies थी उनके अंदर अब बहुत सारी बेकार defence companies भी थी, जैसे कि ये इनके अंदर ना कि कोई सेल्स ग्रोथ थी, ना कुछ चल रहा है इन कंपनी के अंदर, और इनका पी तो इतना ऊपर जा रहा है। तो ऐसी जो defence companies है इनके अंदर करेक्शन आना बहुत ऑब्वियस है। लेकिन अगर आप बेसिकली दूसरी कंपनीज देखोगे जो कि अच्छा परफॉर्म कर रही है, जैसे कि GRSE, Cochin और आपका Mazagon Dockyard, इनके अंदर कोई ऑपरेशनली प्रॉब्लम नहीं है इन कंपनी के अंदर। तो इन कंपनी के जो मल्टीपल्स है वो थोड़े बहुत करेक्ट भी हो जाते हैं। तो ये आपके लिए एज ए इन्वेस्टर बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप ये जो स्टॉक्स है और ज़्यादा इवेल्युएट कर सकते हो। और अगर आपको अभी defence stocks के अंदर एंटर करना है तो आपको इतना ज़्यादा वैल्यूएशन के बारे में सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनकी वैल्यूएशन मुझे ऐसा लगता है कि और थोड़ी बहुत करेक्ट होगी और आपको ये स्टॉक्स जो है वो 50 के पी पे या 45 टू 50 के पी पे देखने मिल सकते हैं। वही है कि आप थोड़े बहुत अक्यूमुलेट कर सकते हो अगर आप डिफेंस स्टोरी के अंदर बिलीव करते हो तो। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही था, मैंने बता दिया कि मझगांव और कोचिन और GRSE का हमने कंपैरिजन भी कर लिया, कॉन कॉल एनालिसिस भी कर लिया हमने। तो बेसिकली इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको और कोई कंपनी के बारे में एनालिसिस चाहिए होगा ऐसा या और कोई सेक्टर के बारे में तो नीचे कमेंट सेक्टर में आके, कमेंट सेक्शन में आके लिख देना। Thank you for watching.